हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 68 के बारे में। यदि आप पिछले अनुच्छेद का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको भारतीय संविधान का पिछला अनुच्छेद मिल जाएगा। हम बात करते हैं भारतीय संविधान के अनुच्छेद 68। ये कहता है कि उपराष्ट्रपति के पद में रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन करने के लिए करने का समय और आकस्मिक रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन, निर्वाचित व्यक्ति की पदावधि। अब क्या समझ में आया ऐसे में? कुछ भी समझ में नहीं आया। तो सीधी सीधी लैंग्वेज में आप ये समझ लें कि अचानक से उपराष्ट्रपति की मृत्यु हो जाए और उसका पद रिक्त हो जाए तो कैसे भरेंगे, और भरने के बाद वो कितने समय तक के लिए उपराष्ट्रपति रहेगा। एक तो ये बात हो गई। दूसरी ये बात हो गई कि यदि उसका पद खत्म हो जाए, यानी कि पाँच साल पूरे व्यतीत हो जाएं, उसके बाद उपराष्ट्रपति का चुनाव हो और चुनाव में जो जीत करके आए वो कब पद धारण करेगा, है ना, और उसके चुनाव कब कराए जाएंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर पूरा 68 में समझाया गया है। क्या लिखा हुआ है इसको हम अच्छे से पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं। क्या है इसमें, नंबर एक, नंबर दो, दो पॉइंट दिए हैं। तो नंबर एक कहता है कि उपराष्ट्रपति की पदावधि की समाप्ति से हुई रिक्ति भरने के लिए निर्वाचन, निर्वाचन पदावधि की समाप्ति से पहले ही पूर्ण करा लिया जाएगा। यानी कि ये लग रहा है कि भैया पांच साल पूरे होने वाले हैं उपराष्ट्रपति को, तो पहले ही निर्वाचन करा लिया जाएगा कि भैया अब पद रिक्त होने वाला है, तो अब इस पद को कौन धारण करेगा, तो इसके लिए पहले से ही चुनाव करा लिया जाएगा। जो समय अवधि समाप्त होने वाली है पाँच वर्ष की, उससे पहले ही करा लिया जाएगा। ये तो हो गई कब, जब ये पता हो कि पाँच साल होने वाले हैं और अब चुनाव करा लो। लेकिन मान लो कि राष्ट्रपति की, उपराष्ट्रपति की मृत्यु हो जाए और मृत्यु के कारण रिक्ति हो जाए, पद रिक्त हो जाए उपराष्ट्रपति का, या उपराष्ट्रपति को अपने कार्यकाल से के पहले ही अपने पद से हटा दिया जाए, ऐसे समय में रिक्ति हो जाए, तो अब पहले से चुनाव कैसे कराओ? कोई अब उपराष्ट्रपति जिंदा है, अभी मरा तो है नहीं, तो उपराष्ट्रपति का चुनाव पहले से कैसे करा लोगे? तो ऐसे समय में जो आकस्मिक रिक्ति हुई है, अचानक से वो पद रिक्त हो गया है, तब क्या होगा? तो इसके लिए भी ये बता दिया गया क्या कि उपराष्ट्रपति की मृत्यु, पद त्याग या पद से हटाए जाने या अन्य किसी कारण से हुई रिक्ति में पद में रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन रिक्ति होने के पश्चात यथाशीघ्र किया जाएगा, यानी कि जल्दी से जल्दी उसके, उसके पद को भरा जाएगा। और क्या, और रिक्ति भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति अनुच्छेद 67 यानी जो पिछला अनुच्छेद है वो अनुच्छेद 67 के उपबंधों के अधीन रहते हुए अपने पद ग्रहण की तारीख से पांच वर्ष की पूरी अवधि तक पद को धारण करेगा।
पद को धारण करने का हकदार होगा, ऐसा कहें। यानी कि ऐसा नहीं है कि वो उपराष्ट्रपति जो है दो साल की कार्यावधि पूरी करने के बाद उसकी मृत्यु हो गई तो अगले तीन सालों के लिए नया उपराष्ट्रपति होगा, ऐसा नहीं। उपराष्ट्रपति चुने जाने के पश्चात अपने पद ग्रहण के बाद पांच साल तक उपराष्ट्रपति पद को धारण करेगा। और कब तक धारण करेगा? या तो उसकी मृत्यु नहीं हो जाए जब तक, या पद से नहीं हटा दिया जाए तब तक, या वो खुद ही अपने मन से त्याग पत्र ना दे दे तब तक। यानी कि कुल मिला के पांच साल के पहले यदि वो छोड़ना चाहता है पद तो बात अलग है, लेकिन यदि ये समझ लो कि पांच साल के पहले पहले उसको ऐसा नहीं किया जाएगा कि अब तुम्हारा पद समाप्त हो गया, यानी कि पांच साल तक वह अपने पद पर रहने का हकदार होगा। तो आज की वीडियो में हमने अध्ययन किया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 68 के बारे में। यदि आप अनुच्छेद 69 यानी अगले अनुच्छेद का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको भारतीय संविधान के संपूर्ण वीडियो भी मिलेंगे, आईपीसी सीआरपीसी के संपूर्ण वीडियो भी मिलेंगे और इस अनुच्छेद का अगला अनुच्छेद भी आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।